लेकिन ये इधर से बंद है, वो अगली साइड पे
देखिए इमरान भाई वो अंदर
अगली साइड से इधर कैसे जाएंगे? हमारे कुछ जर्नलिस्ट अंदर से रिपोर्ट हुए कि वो they are not well.
Cameraman अंदर एक पकड़ लिया, ये सेवन न्यूज़ वाला।
और भाई मीडिया वाले को तो छोड़ दो, किधर है एसपी? बुला ले।
इमरान भाई कवरेज से भी रोका जा रहा है, कवरेज से भी रोका जा रहा है।
वो तो चलो मीडिया तो अपना काम करता है, वो तो परवेज मुशर्रफ के टाइम पे भी रोकते थे, अब भी रोक सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? Media is not allowed. Media अंदर है, हमारे कुछ मीडिया वालों की हालत भी खराब है, मैं उन्हीं को देखकर आया हूँ। क्या आप मीडिया को अलाउ नहीं करेंगे? नहीं, मीडिया वाले बहुत सारे, लॉट ऑफ मीडिया वाले अंदर हैं, बहुत सारे लोग अंदर हैं।
आ जाओ इधर आ जाओ।
नहीं, आप हमें अलाउ करें, हम मीडिया वालों के पास जाएं सर। नहीं, मीडिया के लिए आपके पास कोई इंस्ट्रक्शन है कि आप मना कर रहे हैं?
ये रूट बंद है, इधर से रास्ता बंद है, बाकी हम मना नहीं कर रहे। इधर से आप अगली तरफ से चले जाएं।
वहाँ कश्तियाँ नहीं है ना, नहर कैसे क्रॉस करेंगे?
भाई कोई रास्ता नहीं खुला हुआ, हमारे रिपोर्टर अंदर है, लेडीज रिपोर्टर अंदर है, हमें पता है कोई राब्ता नहीं
सर। अंदर खवातीन जर्नलिस्ट हैं।
अस्सलामुअलैकुम, Muhammad Azhar Siddique अपने प्रोग्राम सियासी गपशप के साथ हाजिर खिदमत है। यकम मार्च 2024 और पाकिस्तानी जमहूरियत में फिर एक स्याह दिन का आगाज़। किस तरह पार्लियामान में प्रोसीडिंग सबूताज की और स्पीकर अयाज सादिक और पीपल्स पार्टी के डिप्टी स्पीकर मुंतखब हो गए। आज का दिन इसलिए गज़ब का दिन कहलाएगा कि इमरान रियाज की ज़मानत एंटी करप्शन के महकमे में कि वो अफसरान जानबूझ के लटकाते रहे और अल्टीमेटली ज़मानत आज हो गई एक लाख के मुचलकों पे। लेकिन साथ आपको पता है दहशतगर्दी एक पर्चे में, पुराने पर्चे में एक गिरफ्तारी शो की गई और गिरफ्तारी दी है उन्होंने और उसका रिमांड पेपर है, पाँच दिन का रिमांड बैकग्राउंड पे चल रहा है अभी। लेकिन प्रोग्राम के शुरू में आपने इमरान रियाज का वो देख लिया कि जब वो मार्च 2023 में imran khan के घर जब पता नहीं कितने मुल्कों की पुलिस, मजाकन कह रहा हूँ, कितने थानों की police non bailable warrant execute कराने आई थी। ये इस मुल्क में होता रहा है सारा कुछ, वो आपको याद होना चाहिए। अगर कोई वीडियो है चल जाएगी साथ, लेकिन शुरू में मैंने आपके
ये डाला बीच में घुसेगा, जल्दी आ ये आ रहा है।
देखे यूसुफ,
यूसुफ इसको ना डालने दे।
यूसुफ एक मिनट रुक जा, रुक जा, रुक जा।
बाबा एक मिनट, मुझे मुझे पता है डॉज करा रहा है, ये हमें रोकेगा।
ये हमें डॉज भी करा सकता है।
एक वीगो डाला भी है, एक कोरोला भी है, काली।
काली काले शीशों वाली।
हम लोग बिल्कुल पीछे नजरों में आना पड़ेगा, नहीं तो डोज करा देंगे। बिल्कुल साथ डाले के लगाया हमने।
हम जुड़े हुए हैं उनके ऊपर बिल्कुल। इमरान हमें देख रहा है।
नहीं तो हमें रोक लेंगे।
के सामने वो इमरान रियाज वहाँ मौजूद है और इंक्वायर कर रहा है, देख रहा है, इसको दहशतगर्द बना दिया। ग्यारह मई को पकड़ा गया था इमरान रियाज, गिरफ़्तार किया उन्होंने, एम पी ओ में लेकर गए और उसके बाद फिर वो कहाँ रख के गए आपको पता है, अंदाज़ा है, आप परेशान हो जाएंगे। बातें ना मैं बताऊँ। फिर जो एंटी करप्शन की ज़मानत में तीन सफ़ों का जो ऑर्डर है वो बैकग्राउंड पे मैं चला देता हूँ, वो आप उससे अंदाज़ा हो जाएगा कि ऑर्डर क्या है। ज़मानत हो गई वो भी, आ, और बैरिस्टर गौहर ने को बड़ा मुतालबा कर दिया। अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुंतखब हो गए, imran khan को मरकज़ी मुलज़िम करार दे दिया और डिप्टी कमिश्नर मेमन की तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला तौहीन अदालत का इस्लामाबाद इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी। और imran khan साहब की ज़िले शाह के ज़मान पाक और ये बैकग्राउंड पे सलमान सफदर के साथ मौजूद थे वहाँ, और, और डिस्कस हुआ है आगे केसेस के कॉन्टेक्स्ट में क्या हमने लेकर चलना है, आगे क्या चीज़ों को देखना है। आगे cypher के मामलात में भी बड़ी लंबी बहस चल रही है और उस पर गुफ्तगू होगी बड़ी तफसीली। बताते हैं अभी आपको। डॉक्टर यास्मीन राशिद की भी ज़मानत मंजूर हो गई और chief justice पाकिस्तान के पाकिस्तान के साबिक जज मज़ाहिर अली नकवी के ख़िलाफ़ शिकायत पर क्या रिमार्क्स दिए और वो चार्जशीट मैं आपसे पहले डिस्कस कर चुका हूँ। लेकिन सेनेट की सेनेट की जो खाली नशिस्तें छः हैं उस पर इंतखाबी शेड्यूल क्या जारी हुआ। सबसे पहले इमरान रियाज का बेल का तीन सफ़ा का ऑर्डर आ गया, बड़ी वजाहत के साथ। फर्दर इंक्वायरी का केस, चार्ज है कोई नहीं, जिन्होंने करप्शन की उनमें से कोई एक नहीं पकड़ा, यानी जो तैयब है असिस्टेंट डायरेक्टर, मैं आप तफसीली बता चुका हूँ आपको, ज़रा थका बहुत हूँ आज, काफ़ी तकरीबन छः सात घंटे जो है ना इमरान रियाज के केस में गुजारने पड़े, तो थकावट बहुत ज़्यादा हो गई। और भी काफ़ी काम से केसेस थे, imran khan के ज़मानतों के केस थे, और उसमें हमारी बहस का पूरा महवर जो है वो यही रहा कि इमरान रियाज एक सहाफ़ी है, उस सहाफ़ी को इस तरह से आप कैसे रख सकते हैं, ठीक है जी। और मैं ये अभी याद आ गया, मैं नाम ना मैं निकाल भी लेता हूँ और मैं वो डिटेलें सारी मैं भिजवा रहा हूँ।
इन जर्नलिस्ट कम्युनिटी को ख़ास तौर पर ताकि ताकि उन तक जो है ना वो चीज़ें सारी आ सकें, उनको पता चल सके कि इस मुल्क में क्या हो रहा है। ठीक है जी, ज़्यादतियाँ क्या हो रही हैं, इमरान के साथ क्या हो रहा है और इमरान को क्या तकलीफ़ें बर्दाश्त करनी पड़ी हैं और किस तरह के हालात बनाए जा रहे हैं। यही तो सोचने वाली बात है ना, यही तो अगर आप समझ आएँ, वरना तो यहाँ समझ बूझ की तो बात कोई नहीं रही है, समझ माऊफ हो गई है यहाँ पर। यानी एक साफ शफाफ सहाफ़ी को पहले एक सौ चवालीस दिन आपने गायब रखा और उसके बाद दोबारा ये, अच्छा हाँ, जो मज़ेदार बात है कि ये वो वाला केस है कि इस केस में आ, आ, क्या किया उन्होंने, एक ऐसे केस में अक्टूबर में गिरफ्तारी शो अक्टूबर में शुरू की, नॉमिनेट किया, उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पे कुछ चीज़ें चल रही थी, और अक्टूबर से आज हम आ गए मार्च में, यकम मार्च, यकम मार्च तक गिरफ़्तार ना किया। आज अब ज़मानत मिलनी थी, पता था ज़मानत मिल जानी है, वो जज अप्रोच नहीं हो पा रहा था, तो ये भौंडा खेल खेला गया। एंटी करप्शन पर लंबी बहस हुई है इस तरह दहशत गर्दी केस में कोई इमरान रियाज का ताल्लुक नहीं, कोई कंसर्न नहीं है। शुरू की वीडियो मैंने आपके सामने चला दी, एक सफ़े का सिर्फ इतना लिख दिया, पाँच दिन का रिमांड है, मुँह उठा के यानी इस तरह के अगर कोई हालात बनाए जाएँ तो तकलीफ़ तो होगी ना ये, यानी कोई रीज़न तो होने चाहिए ना रिमांड के। क्या रीज़न है? कोई रीज़न नहीं, कोई जस्टिफिकेशन नहीं, कोई तो एप्लीकेशन ऑफ माइंड हो, कोई नज़र आए। अब इस पर देखना इस पर क्या करती है हाईकोर्ट, हमारे अपने एक्शन लेती है, वरना हम तो लेके आएंगे इस सारे मामले को, इसको चैलेंज करेंगे इस रिमांड को। लेकिन इमरान रियाज को अब आखिरी कुछ इस तरह के और मामला में फंसाने के अलावा क्या रह गया इनके पास। चलें आपको आगे ले जाते हैं, जर्नलिस्ट अक्रॉस बॉर्डर तक भी इंफॉर्मेशन ये सारी दे दे दूंगा मैं, चली जाएगी। इरफान सिद्दीकी ने बहस के लिए तहरीक इल्तवा जो सेनेट में सेक्रेटरी में जमा करा दी है, जो pti का I am F ख़त लिखने पर ना जी, और सेनेट सादिया अब्बासी ने कि इमरान खान ने I am F को ख़त लिखा कि पाकिस्तान के मुदाखलत करे। I am F हुकूमतों के साथ डील करता है, तहकीकाती एजेंसी नहीं, इनके पास कोई किरदार नहीं कि पाकिस्तान पर शराइत आयद कर सके। pti का मजबूत तरीन अपोजिशन जमात का किरदार है, आज की अपोजिशन कल की हुकूमत है। माली इदारे से हमने सवाल जवाब नहीं करना।
बैरिस्टर गौहर ने बड़ी ज़बरदस्त बात की है। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का election जो है ना रोकने का मुतालबा करते हुए कहा कि supreme court ने पंजाब में election रोक दिया, उस पच्चीस मेम्बरान की कमी थी और आपके हाउस में इस वक्त तेईस मेम्बरान की कमी है। तेईस मेम्बरान बड़ी एक तादाद है, लेकिन election करा दिया उन्होंने और अयाज सादिक मुंतखब हो गए। फिर वही गोंगलू तो मट्टी झाड़ना, फिर ये दफ्तर कैसे इस्तेमाल करते हैं तारीखी तौर पर, कि यानी यहाँ लूट मार पूछने वाला कोई नहीं है। ख़ास तौर पर इन pdm की जमातों को तो भूल जाएं आप, imran khan की जमात ही सामने है और वही हो रहा है और कोई एहतसाब नहीं किसी का। एहतसाब नाम की चीज़ मेरे से भी भूल जाएं आप। मैं कभी यकीन करता था, मैं भी अब यकीन नहीं करता। अली अमीन गंडापुर जो है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुंतखब हो गए। अली अमीन गंडापुर और डॉक्टर अबादुल्ला के दरमियान मुकाबला हुआ। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हमायत याफ्ता अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला और नब्बे वोट हासिल किए, और जब उनके मद्दे मुकाबले नून लीग के जो है ना डॉक्टर आबाद ने सिर्फ सोलह वोट हासिल किए। और chief justice जो है justice qazi faez isa के मज़ाहिर अली नकवी की शिकायत पर रिमार्क्स दिए हैं और उन्होंने कहा है कि कि एडिशनल अटॉर्नी जनरल आपका काम ख़त्म, हमारा काम शुरू हो गया। सुप्रीम काउंसिल का इजलास हुआ, एडिशनल अटॉर्नी जनरल काउंसिल इजलास में मज़ाहिर नकवी का ख़त भी पढ़ा और उन्होंने कहा ये उनका ख़त हमें आज मिला है, लेकिन जो पता चल रहा है कि प्रोसीडिंग सारी ख़त्म कर दी है उन्होंने और ये आगे लेकर चलेंगे और आगे क्या इरादे हैं वो आप तक आहिस्ता आहिस्ता आ जाएंगे। डिप्टी कमिश्नर जो है मेमन, उसने इस्लामाबाद इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी है और उसने कहा है जी मई 2023 में एसएसपी ऑपरेशन की फराहम करदा मालूमात बाद maintenance of public order MBO के तहत नज़रबंदी के अहकामात जारी किए। उन्होंने कहा कि 2 जून 2023 को इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने नज़रबंदी के अहकामात को गैर कानूनी करार देकर कलअदम दिया। मजीद कहा कि रावलपिंडी के ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से नज़रबंदी के अहकामात जारी हुए जिससे डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद कोई ताल्लुक नहीं था और सिंगल रुकनी बेंच ने रावलपिंडी की ज़िले इंतज़ामिया के खिलाफ कोई तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं की। अब ये परेशानियाँ हो गई हैं, आप आइन और कानून की बातें हो रही हैं, आइन और कानून के मुताबिक सारा अगर करें तो ये हालात ठीक हो जाएंगे ना, वरना तो ये मामला इसी तरह ही उलझे रहेंगे। अब आइन और कानून की बालादस्ती आप करेंगे तो हो सकेगा ना। और मैंने वो एहतसाब अदालत का जो चार्ज शीट है एक सौ नब्बे मिलियन पाउंड का, वो सारा मैंने पढ़ लिया है, कुछ भी नहीं है और इधर से उधर की बातें की हुई हैं सारी। आ, कुछ यानी मलिक रियाज पे भी इल्ज़ाम लगा रहे हैं, मलिक रियाज ने किया क्या ऐसा? कौन सी करप्शन लूट की है? कौन से ठेकों में पैसा बनाया है? उसने अपनी हाउसिंग सोसाइटी डेवलप की और जो पैसों का जिक्र कर रहे हैं, अच्छा कमाल की बात इसमें जिक्र कर रहे हैं कि अलकादर यूनिवर्सिटी के ट्रस्ट के लिए इतनी ज़मीन दी, वो दी, भाई वो ज़मीन imran khan ने अपनी ज़ाती इस्तेमाल की तो कोई इस्तेमाल नहीं की, वो तो ट्रस्ट के लिए दी। पहले imran khan के नाम मुंतकिल हुई या किसी और नाम मुंतकिल हुई, बाद में ट्रस्ट के नाम चली गई। तो ज़मीन दी ट्रस्ट के लिए थी ना, पर ट्रस्ट बना उसके ऊपर, फिर जो ट्रस्ट चलाने के लिए उन्होंने पैसे दिए, उससे क्या फ़र्क पड़ता है? रजिस्ट्रार supreme court के अकाउंट में एक सौ नब्बे मिलियन में से एक सौ इकहत्तर मिलियन पाउंड की गैर कानूनी मुंतकिली, हालांकि ये ये पैसा जो है ना मलिक रियाज का था, अभी किसी जगह से तय नहीं हुआ ये ब्लैक मनी था, कोई तय नहीं हुआ यहाँ से। हाँ, supreme court ने वो पैसा निकाल के दे दिया, ख़त्म कर दी बात। तो अब किस बात की चार्जशीट? ये वो केस भी रद्दी की टोकरियाँ फेंकने वाला। इजाज़त चाहता हूँ, अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।